दूसरा है कि उन्होंने ऐलान किया है कि हम इसका बहुत जबरदस्त मुंह तोड़ जवाब देंगे। ये एक सिंबॉलिक इंडिकेशन नहीं होगी, ये वाकई एक बहुत ही कहते हैं कड़ा और मजबूत जवाब होगा। वो किस किस प्रकार में हो सकता है? देखो, सबसे पहले वो डायरेक्ट हमला कर सकते हैं टेल अवीव के ऊपर, और जैसे कि पहले उन्होंने अपनी क्षमता दिखाई भी हुई है। और दूसरा है कि उसके तीनों जो प्रॉक्सीज हैं, चाहे हमास है, हूती है या हिजबुल्लाह है, उनके तीनों का मिलकर भी ये इसको अंजाम दिया जा सकता है, क्योंकि ये तनाव इस हद तक बढ़ सकता है क्योंकि अमेरिका इसमें बिल्कुल इजराइल की मदद के लिए आएगा, क्योंकि इजराइल जो है अमेरिका का एक एलाई है और वो देख रहे हैं कि इस समय इजराइल की पोजीशन बहुत ही गंभीर है, क्योंकि तीनों तरफ से वो घिरा हुआ है, ईरान की डायरेक्ट सपोर्ट है, पीछे RUSSIA चीन खड़ा है। तो ये मैं इतना ही कह सकता हूं कि ये जो गंभीर मोड़ आया है इसका बहुत ही कड़ा अंजाम होगा। और साथ ही साथ विली नीली जैसे कह सकते हैं कि अमेरिका भी इसमें खिंच जाएगा और आप देखेंगे कि बहुत जल्दी ही ईरान की तरफ से एक मजबूत और कड़ा जवाब होगा।
एयर कमोडोर बहल से भी सर मैं कमेंट लूंगी, लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है।
इससे।
Rostov के रूसी बेस में भारी तबाही की खबर है। सुखोई पैंतीस, सुखोई चौंतीस के बेस पर ड्रोन स्ट्राइक हुई है। यूक्रेनी हमले में रूसी फाइटर जेट्स को नुकसान की खबर है। मिडिल ईस्ट में अमेरिका वर्सेस रूस की जंग को लेकर जो तस्वीरें आ रही हैं उसकी डिटेलिंग हम करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एक बात तो साफ है, विध्वंस मिडिल ईस्ट में इस वक्त बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है। बड़ी खबर रूस के ओरेल इलाके को लेकर आ रही है, जहां पर प्रचंड ड्रोन अटैक हुआ है। रिहायशी इलाके में ऊंची इमारतों पर अटैक हुआ है। यूक्रेनी बॉर्डर के चार सौ किलोमीटर दूर यह हमला किया गया है। और देखिए, ये इमारत आपको दिख रही है, अंधेरे का वक्त है, जो उजाला हो रखा है वो इस वक्त इस हमले के बाद का है। और कैसे एक जोरदार आग का बहुत बड़ा गोला सा नजर आता है और सब कुछ खत्म हो जाता है। रूस के ओरेल इलाके में ये ड्रोन अटैक किया गया है। रिहायशी इलाके में ऊंची इमारत पर यह अटैक हुआ है।
Охуеть, блядь. Пизда.
तो मिडिल ईस्ट में रूस वर्सेस अमेरिका होता हुआ नजर आ रहा है। Rostov के रूसी बेस में भारी तबाही हुई है। रूस के अंदर घुसकर हमले की हिमाकत की जा रही है। तो ऐसे में रूस की तैयारी क्या होगी, ये अपने आप में समझना अहम होगा।
और अब आपको हम कुछ डिटेल और दिखाने वाले हैं। वॉल पर हम वो जानकारियां देंगे कि रूस पर यूक्रेन का चौतरफा हमला हो रहा है। और ये देखिए, रूस पर यूक्रेन का चौतरफा हमला किस तरह से अंजाम दिया जा रहा है। एम आई एट हेलीकॉप्टर से खार्किव में हमला हुआ है। उसके बाद यूक्रेन की रूसी ठिकानों पर बमबारी हो रही है। बहुत ज्यादा एक्टिव मोड में यूक्रेन नजर आ रहा है। इसके बाद देखिए A T A C M S ballistic missile से डोनेस्क में अटैक किया गया है। उसके बाद रूस के चार सौ किलोमीटर के अंदर तक ड्रोन अटैक किया गया है, यानी घुसकर मारने की स्ट्रैटेजी पर इस वक्त यूक्रेन काम कर रहा है। Rostov के रूसी मिलिट्री बेस में धमाका हुआ है। वहीं खबर इस वक्त आ रही है कि रूस के ओरेल इलाके में भी यूक्रेनी ड्रोन का अटैक हुआ है। इस पर मैं एक बार फिर से अपने पैनलिस्ट का रुख कर लेती हूं। मेरे साथ एयर कमोडोर ए एस बैल साहब जुड़े हुए हैं। बैल साहब, जरा ये बताइए, ये जो लगातार हम दिखा रहे हैं कि यूक्रेन इस वक्त कोशिशों में है कि रूस चौतरफा घिरा रहे और उलझा रहे, यूक्रेन के काउंटर जवाब को देने के लिए तैयारी करते रहे, लेकिन अमेरिका वर्सेस यूक्रेन कैसे अगर वर्ल्ड वॉर होता है तो ये मैसेज जाएगा पूरी दुनिया को?
देखिए, आपका लास्ट पार्ट सेंटेंस कट गया, लेकिन मैं दोनों प्रश्नों का आंसर इस तरीके से दूंगा कि यूक्रेन का युद्ध तो लास्ट ढाई साल से चल रहा है और वो युद्ध एक सीमित सीमा के अंदर ही चल रहा है और उसके अंदर ड्रोन्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। उन्होंने ये ड्रोन्स ने दिखा दिया है कि आपको एक बहुत ही हाई टेक्नोलॉजी के फाइटर की जरूरत नहीं है, आप लो टेक्नोलॉजी ड्रोन का डीप इनसाइड एनिमी टेरिटरी में इस्तेमाल करके एक धमाका क्रिएट कर सकते हैं जिससे साइकोलॉजिकल इफेक्ट होगा, लेकिन उससे लड़ाई नहीं जीती जाती है। अब मैं दूसरे दूसरा अमेरिका का रोल, वहां अमेरिका तो भड़ा भड़का ही रहा है उधर की लड़ाई। अमेरिका ही तो ये सब ड्रोन्स और सारे टेक्नोलॉजिकल सिस्टम, आप कह रहे हैं आर्मी टैक्टिकल मिसाइल जिसकी रेंज तीस तीन सौ किलोमीटर है, उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये भी तो अमेरिका ने ही प्रोवाइड किया। अमेरिका उनको आर्म कर रहा है ताकि Russia economically and militarily weak हो और उस तरफ बढ़े कि RUSSIA उनका कभी भी काउंटर ना कर सके। लेकिन अब हम मिडिल ईस्ट की तरफ आते हैं। अगर आप देखिए नेतन्याहू को, वो अमेरिका से जब वापस आए तो वहां उन्होंने माहौल थोड़ा प्रतिकूल देखा। जो दो प्रेसिडेंट नॉमिनी हैं, दोनों के स्टेटमेंट से ऐसे लग रहा था जैसे कमला हैरिस अगर आए तो कमला हैरिस इनको सपोर्ट नहीं करने वाली, ना ही शायद ट्रंप उतना करें। तो ये इनके पास तीन महीने की विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी थी और जो ये इंटेलिजेंस उनके पास इनपुट था कि यानी है वहां ट्रैवल करेंगे ईरान में, वो तो काफी समय से पहले है कि उनका प्रोग्राम तो काफी समय से पहले बना हुआ है। वो कतार में उनको नहीं मारना चाहते क्योंकि कतार उनका फ्रंट लाइन एलाई बेस है, वहां पे नहीं मारना चाहते वो, उनको मारना चाहते थे वो ईरान के अंदर ताकि अमेरिका उसके अंदर सकिन हो जाए। ये एक्शन रिएक्शन चल रहा है, वो अटैक करते हैं, अंदर ईरान के। ईरान काउंटर करता है, अगर ईरान करे तो, अगर डायरेक्ट करता है तो अमेरिका सकिन हो जाएगा, क्योंकि अमेरिका के पास चॉइस नहीं है इसराइल को सपोर्ट ना करने की। और इसका पूरा का पूरा चक्रव्यूह नेतन्याहू ने किया है। ये नेतन्याहू सेंटर पीस है इसके अंदर, क्योंकि उसके पास भी तीन महीने हैं सिर्फ, ये याद रखिएगा। उसके बाद उसका भी रेलेवेंस खत्म हो जाएगा। और अब मैं आता हूं बड़े इंपॉर्टेंट प्रश्न पे, क्यों एक्शन रिएक्शन में ईरान पीछे जा रहा है? ईरान को चाहिए आज डायरेक्ट एक्शन ना करे, वहां पे ड्रोन्स का इस्तेमाल करे। कहां से इस्तेमाल करे? लेबनान से, सीरिया से इस्तेमाल करे, उन एरिया से जहां पे ये तीनों एच, चाहे वो हूती, हमस या हिजबुल्लाह है, चाहे वो इस्लामिक जिहाद है, चाहे इस्लामिक मिलिशिया है, जिन जिन जगह पे वो है वहां से उनका इस्तेमाल करे लार्ज नंबर्स में, और साथ में वहां सप्लाई करके पहले रखे, और इसकी वार्निंग ना दे पहले अमेरिका को। और साथ में वो जो अटैक करे तेल अवीव के अंदर, उन लीडर, पॉलिटिकल लीडर हो सकता है, मिलिट्री लीडर हो सकता है, चाहे वो इंटेलिजेंस लीडर है, वहां जाके किसी पे अटैक करे और ह्यूमन बॉम्ब्स का या दूसरे तरीके से बॉम्ब्स पहले से लगाने का आतंकी हमला करे। अगर वो ये करता है तो वो बदला भी ले लेगा और साथ साथ में डायरेक्ट वॉर में भी नहीं आएगा, और साथ साथ में इजराइल की साख पे कमी आएगी।
एक कमोडोर, शायद मेरी ऑडियो क्लियर नहीं थी सर, लेकिन आप जो डिटेल दे रहे हैं वो भी हमारे शो के लिए इंपॉर्टेंट है और हम ओवरऑल देख रहे हैं कि इस वक्त क्या स्थिति वर्ल्ड ग्लोबल सिनेरियो में बनी हुई है।